यूपियर उत्राखंड की खबरों के लिए एबीपी गंगा को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दपाई उत्तर प्रदेश में जिस तरह से बारावं की घटना को लेकर कहा गया कितनी बीबत घटना पहली बार देखी गई है इसे तरूप से उत्तर प्रदेश के जो हालात हो गये हैं इतनी भयावा खतनाग घटना है उत्तर प्रदेश में घटित हो रही हैं साइद देश के किसी हिस हैं दूसरी तरफ महिलाओं के साथ दुराचार अट्याचार बेविचार हो रहे होते हैं और सरकार अंत में अपराधियों को जिस तरह सकती दिखानी चाहिए ना दिखाकर कहीं कहीं तो अपराधियों साथ खड़ी हो जाती है अंत में बारा बंकी यसे तर्थ सामने आते हैं किस तरह घटना है जीवन देखी नहीं गई और खुद पोलिस को कहना पड़ता है कि सामुषिक दुराचार हुआ है आने वाई टाइम पे आप देखिएगा यहीं घटना है हात्रस जिसके सरकार चुपाने काम कर रहे थी हात्रस के भी प्रक्राण इस तरह से चौकाने वाले स हात्रस घटना में SIT, CBI, सरकार, उत्तरप्रदेश की पोलिस कहीं ने कहीं सवालों के घेरे में है परिवार ने खुद आरोप लगाए है और इस घटना के लिए जो उत्तरप्रदेश और प्रिवार को रहत देने वाली बात है कि इसकी कोर्ट मॉनिटरिंग कर रहा है सुप सरकार या उसके जो भी आला अफसर उस घटना को चुपाने दबाने का काम कर रहे थे या कोई रिपोर्ट बनाने काम कर रहे थे वो दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा कोर्ट में जिस तरह से फटकार मिलीती अधिकारियों को आने वाले समय में तत्थ चुपाने ह पाएंगे जिस तरह से बाराबंग की गटना सामने आई अंत में बताना पड़ा कि सामोहिक दुराचार बलातकार हुआ था डॉक्टरों ने कहा कितना विवत से गटना नहीं देखी वही हात्रस में होने वाला है परिवार की जो केस का ट्राइल चले उत्तरप्रदेश के बाहर चले क्या रखता है कि परिवार इस टाइप की मात पहले कि अपर रहा है कि आप कोड मॉनिटर करें और उत्तरप्रदेश के क्या है उसको भरुसा नहीं है जिसको परिवार बारवाद ये मांग कर आए जो इंक्वारी चले परिवार उसके जो वकीर है वह भी बाहर की बात कर रहे हैं देश में पहली बार देखा है कोई पिडित उक्तर प्रदेश में पॉलिस से सरकार से भैभीत होकर अपने केस को में पुलिस की सरकार की अधिकारियों नहीं चलेगी जो तथ्य होंगे जो प्रमार्ण होंगे वो सामने आएंगे दोसी सजा पाएंगे चुकि सुप्रिम कोट इसकी मौदेटरिंग करेगा